Hello everyone, good morning. अगर आप इस चैनल का कंप्लीट बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आपको इस चैनल को प्लेलिस्ट के थ्रू एक्सप्लोर करना होगा। आप जैसे इस चैनल की प्लेलिस्ट को क्लिक करते हैं वैसे ही आपके सामने सारे टॉपिक्स की प्लेलिस्ट आ जाएंगी। मैंने यहाँ टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ क्लास के लिए फिजिक्स लेक्चर और साथ ही बीएससी बीटेक के लिए भी physics lecture and free PDF notes with experiments यहाँ मैंने अपलोड किए हुए हैं। हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास इलेवेंथ फिजिक्स की हिंदी मीडियम के लेक्चर्स, ठीक है, जिसमें हम चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं भौतिक जगत तथा मापन। ये हमारा फर्स्ट चैप्टर रहेगा, भौ-, भौतिक जगत तथा मापन। इसमें हमारे, अ, अप्रॉक्स थर्टी फाइव लेक्चर्स रहेंगे। और दूसरी बात, ये एनसीईआरटी के according chapter one and chapter two दोनों कवर हो जाएंगे। तो इन थर्टी फाइव लेक्चर्स में आपके दो चैप्टर कवर हो जाएंगे अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी। ओके, तो सबसे पहला टॉपिक हम करते हैं भौतिक राशियाँ। भौतिक राशियाँ क्या होता है? फिजिक्स को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? भौतिक विज्ञान। क्या बोलते हैं हम इसको हिंदी में? भौतिक विज्ञान। तो भौतिक विज्ञान जो सब्जेक्ट है, मतलब फिजिक्स है, इसमें हम कौन सी राशियों के बारे में पढ़ते हैं? इनमें हम भौतिक राशियों के बारे में बात करते हैं। ओके, अब बात करते हैं, हम पहले बात करते हैं कि इधर देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं इधर विज्ञान। विज्ञान मतलब साइंस। अब साइंस की बहुत सारी ब्रांचेज होती हैं, बहुत सारी ब्रांचेज मतलब बहुत सारी शाखाएं, जिनमें एक होती है फिजिक्स। फिजिक्स मतलब भौतिक विज्ञान, भौतिक मैं आगे लिख रहा हूं, विज्ञान आप लिख लेना। एक होती है रसायन विज्ञान, क्या होती है? रसायन विज्ञान, ठीक है। और एक होती है जीव विज्ञान, ठीक है, और एक होती है गणित। ये बेसिक मैं आपको बता रहा हूं साइंस के शाखाएं हैं, बेसिक शाखाएं हैं। और हम क्या पढ़ रहे हैं अभी? भौतिक विज्ञान। तो हम कह सकते हैं भौतिक विज्ञान विज्ञान की एक शाखा है जिसमें हम भौतिक राशियों का अध्ययन करते हैं, ठीक है। अब बात आती है कि भौतिक राशियां क्या होती हैं। ऐसी कोई भी राशियां, ऐसी कोई भी राशियां मतलब क्वांटिटीज, ऐसी कोई भी राशियां जिनका हम मापन कर सकते हो और जो भौतिकी के नियमों का पालन करती हों, उन्हें हम भौतिक राशियां कहते हैं। भौतिकी के नियम का मतलब फिजिक्स के नियमों का पालन करती हों, ठीक है। जैसे द्रव्यमान, मास पाँच किलो, छः किलो, सिक्स के जी। हम कोई भी अब चीनी लिया आपने दो किलो लिए, तीन किलो लिए, थ्री के जी लिए, टू के जी लिए, तो हम उनको मेज़र कर सकते हैं क्या? यस, हम उनको मेज़र कर सकते हैं, माप सकते हैं। समय को माप सकते हैं? हाँ, समय को माप सकते हैं, दो घंटे तीन घंटे।
लंबाई को माप सकते हैं? हाँ, लंबाई को माप सकते हैं। बल मैंने किसी वस्तु पर लगाया, बल लगाया तो बल को माप सकते हैं? हाँ, 10 न्यूटन, 20 न्यूटन। करंट को नाप सकते हैं, विद्युत धारा को माप सकते हैं? यस, माप सकते हैं। प्रतिरोध को माप सकते हैं? यस। तो जिन्हीं राशियों को माप सकते हैं, मतलब जिनका मेजरमेंट कर सकते हैं और जो भौतिकी के नियमों का पालन करती है, उसे हम बोलते हैं वही भौतिक राशियां होती हैं। तो यहाँ पर हम डेफिनेशन देखते हैं इसकी, वे राशियां जो भौतिकी के नियमों का, नियमों की व्याख्या करती है एवं जिनका मापन संभव हो, भौतिक राशियां कहलाती हैं। जिनको माप सकें क्या कहलाती है? भौतिक राशियां। अब भौतिक राशियों को अलग से देख लिए, देख लीजिए। भौतिक राशि वह है जिसे मापा जा सकता है। और यहाँ पर देखिए, अब भौतिक राशियों को यहाँ पे लिखा हुआ है तीन प्रकार से हम प्रदर्शित कर सकते हैं। भौतिक राशियों को कितने प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं? तीन प्रकार से। यहाँ पर हम अलग बात करेंगे। तो इतना क्लियर हुआ कि भौतिक राशियाँ क्या होती हैं, जिनको मापा जा सके और जो भौतिकी के नियमों का पालन करती हैं, और इन्हें तीन भागों में विभक्त किया जाता है दिशात्मक गुणों के आधार पर। अब मैं यहाँ पर एक लाइन लिखता हूँ, वो आप लाइन लिखना, भौतिक भौतिक राशियों को दिशात्मक दिशात्मक मतलब दिशा का मतलब होता है डायरेक्शन, दिशात्मक गुणों के आधार पर तीन भागों में बांटा जाता है। भौतिक राशियों को दिशात्मक गुणों के आधार पर कितने भागों में बांटा जाता है? तीन भागों में। तो वो तीन भाग मैं यहाँ पर लिख रहा हूं। एक तो होता है, सबसे पहला भाग होता है अनुपात। क्या होता है? अनुपात। दूसरा होता है अनुपात जो होते हैं वो भौतिक राशि होती है। किसके आधार पर हमने भौतिक राशियों को तीन भागों में बांटा है? दिशात्मक गुणों के आधार पर। तो भौतिक राशियों को दिशात्मक गुणों के आधार पर तीन भागों में बांटा जाता है। एक तो अनुपात, ठीक है, और दूसरा हो जाएगा सदिश राशियां, और तीसरा पॉइंट हो जाएगा हमारे पास अदिश राशियां। तो कितने प्रकार की राशि होगी हमारे पास? तीन प्रकार की, अनुपात, सदिश और अदिश। अब इनके बारे में हम आगे देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे, तो सबसे पहले वो राशियां होती हैं जिनके पास अनु, जो अनुपात के बारे में बात कर रहे हैं हम सबसे पहले, जिनके पास केवल आंकिक मान होते हैं। क्या होते हैं? केवल आंकिक मान, मतलब केवल नंबर वैल्यू होती है। बताता हूं कैसे।
तो इनके उदाहरण है अपवर्तनांक, परावैद्युत नियतांक। जैसे अपवर्तनांक जो होता है, जो हमने टेंथ क्लास में पढ़ा था, जब हम साइंस पढ़ रहे थे, प्रकाशिकी में पढ़ा था, जिसमें आप लेंस वगैरह पढ़ रहे होंगे, अपवर्तन पढ़ रहे होंगे, वहाँ आपने पढ़ा होगा अपवर्तनांक। तो कोई बात नहीं, याद नहीं है तो अब ये बात ध्यान दो कि अपवर्तनांक की जो वैल्यू होती है वो केवल 1.33, 1, 2, 3 इतनी ही होती है। जैसे हम कहें कि इस वस्तु का, जैसे मैं कोई भी वस्तु लूँ, जैसे ये वस्तु है मेरे पास, तो इसका द्रव्यमान कितना होगा, तो हम कह सकते हैं 100 ग्राम। तो हमने बोला 100 ग्राम, ग्राम लगाना पड़ेगा ना आगे, मतलब हमें मात्रक लगाना पड़ेगा ना, यस। अगर मैं ऐसे कह सकता हूँ, किसी ने मुझसे पूछा कि वस्तु कितना, इसका द्रव्यमान कितना है, मैं बोलूँगा 100, तो पूछेगा 100 क्या, केजी, ग्राम, कुछ तो बोलो आगे, यूनिट तो बोलो। इसका मतलब कुछ राशियों के आगे केवल संख्या से नंबर नहीं, पत, केवल आंकिक मान से काम नहीं चलता, आगे मात्रक भी लगाना पड़ता है। लेकिन कुछ राशियों में केवल आंकिक मान ही होते हैं, जैसे अपवर्तनांक, अपवर्तनांक का कोई मात्रक नहीं होता। जैसे अपवर्तनांक होता है जल के लिए 1.33, तो इसके आगे कोई मात्रक हम नहीं लगाएँगे। कांच के लिए होता है 1.5, तो मात्रक लगाया मैंने? नहीं लगाया, क्योंकि ये दो चीज़ों के अनुपात से बना है। अगर हम अपर-, अपवर्तनांक की परिभाषा देखें तो ये होता था निर्वात में प्रकाश की चाल अपॉन में अन्य माध्यम में प्रकाश की चाल। तो ये भी चाल है, चाल का, चाल की यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकंड, और ये भी क्या है, चाल। तो इन दोनों की यूनिट आपस में कट गई, क्योंकि दोनों चीज़ों का क्या हुआ, अनुपात हुआ। जब भी दो चीज़ों का हम अनुपात लेते हैं उनके मात्रक कट जाते हैं, और वो जो राशि प्राप्त होती है वो मात्रकहीन प्राप्त होती है, उसमें केवल आंकिक मान होता है। तो म्यू की वैल्यू केवल कितनी होगी अब, 1.5, 2, 3, लेकिन आगे मात्रक नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको क्लियर हुआ कि भौतिक राशि दिशात्मक गुणों के आधार पर हमने तीन प्रकार में बांटी थी। एक तो आ, सबसे पहले अनुपात, उसके पास अदिश राशि, उसके बाद सदिश राशि। अनुपात क्या होता है, जिसके पास केवल आंकिक मान होते हैं। क्या होते हैं, केवल आंकिक मान। उदाहरण क्या थे, अपवर्तनांक। आंकिक मान का मतलब केवल इसमें एक दो ऐसे संख्या होती है, इसमें आगे मात्रक नहीं होते हैं। अब बात करते हैं अदिश राशियों के बारे में। अब अदिश राशियां क्या होती हैं? अदिश राशियां वह राशियां होती हैं जिनके पास परिमाण होता है। आप ये लाइन लिख सकते हैं, मैं परिभाषा बोल देता हूँ। थोड़ा अगर आप थोड़ा धीरे रहते हैं तो वीडियो को वापस पीछे ले जाया करें, ठीक है, फिर वो डेफिनेशन लिख लिया लिख लिया करें। तो मैं रिपीट कर रहा हूँ, अदिश राशियाँ वह राशियाँ होती हैं जिनमें केवल परिमाण का ज्ञान होता है, दिशा का ज्ञान नहीं होता है। फिर से बोल रहा हूँ, अदिश, अदिश आगे अ लग रहा है और आगे दिशा, मतलब जिसमें ऐसी राशियां जिसमें दिशा का ज्ञान नहीं हो, अदिश राशियां कहलाती हैं। समझ में आई इतनी बात? ठीक है।
तो अदिश राशियाँ क्या होती हैं मैं बताता हूँ आपको। जैसे अदिश राशियों का उदाहरण है द्रव्यमान। तो द्रव्यमान जैसे किसी वस्तु का हो सकता है दो केजी। तो ये ये जो दो केजी है ये परिमाण है, लेकिन हम दिशा बता सकते हैं क्या कि एक्स डायरेक्शन, दिशा क्या होती है बेटा? जैसे एक्स डायरेक्शन, वाई डायरेक्शन, पूर्व दिशा, उत्तर दिशा, ठीक है, ये दिशा होती है। अगर हम किसी भौतिक राशि में परिमाण के साथ साथ ये भी बता रहे हैं कि उसकी दिशा क्या है, तो वो सदिश राशियां होती हैं। फिर सुनो, अगर अगर हम किसी भौतिक राशि में परिमाण के साथ साथ दिशा भी बता रहे हैं तो वो सदिश राशियां होती हैं। जैसे मैं आपको बताता हूं, मान लो मुझसे किसी ने एड्रेस पूछा, ठीक है, उसने पूछा कि भैया मुझे बताइए कि रेलवे स्टेशन कहाँ पर है। तो मैंने कहा भैया चले जाओ यहाँ से पचास मीटर दूर चले जाओ। तो कहाँ जाएगा? वो कहेगा पचास मीटर यहाँ जाऊँ, पचास मीटर इधर जाऊँ, पचास मीटर पूर्व जाऊँ या पश्चिम जाऊँ, कहाँ जाऊँ मैं पचास मीटर? मैं कहूँगा चले जा पचास मीटर, कहीं भी चला जा। अब मान लो उसको इस डायरेक्शन में जाना था, मान लो ये उत्तर है, उत्तर दिशा में जाना था, और वो बेचारा मेरे कारण दक्षिण में चला गया, तो ऑलरेडी वो और दूर चला गया अपने रेलवे स्टेशन से। समझ में आई बात? तो कई बार क्या होता है, हमें भौतिक राशियों में परिमाण के साथ साथ दिशा भी बतानी पड़ती है। तो अब जैसे अब मान लो मुझसे वही व्यक्ति पूछ रहा है कि भैया मुझे रेलवे स्टेशन जाना है, तो मैं कहूँगा अच्छा भैया तो आप ऐसा करो पचास मीटर, पचास बोला मैंने मतलब अंक, मीटर मैंने बोला तो पचास मीटर, अब ये पूरा पचास मीटर क्या हो गया आपके परिमाण, और मैंने बोला उत्तर दिशा की ओर चले जाओ पचास मीटर, तो अब वो पचास मीटर उत्तर दिशा की ओर चला जाएगा और उसको रेलवे स्टेशन मिल जाएगा। समझ में आई बात? तो इस बार मैंने परिमाण के साथ साथ दिशा भी बताई है। तो वे भौतिक राशियां जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा का भी ज्ञान होता है उन्हें हम कहते हैं सदिश राशियां। क्लियर हुआ आपको सदिश राशियों क्या और अदिश राशियां क्लियर हुई? वे भौतिक राशि जिनमें केवल परिमाण का ज्ञान होता है, दिशा का ज्ञान नहीं होता है, वो अदिश राशियां, और वे भौतिक राशियां जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा का भी ज्ञान होता है वो होती हैं सदिश राशियां। अब अदिश राशियों के उदाहरण क्या क्या है बेटा? अदिश राशियों के उदाहरण है द्रव्यमान। जैसे अगर मुझे किसी दुकानदार से चीनी खरीदनी है तो मैं कहूँगा पाँच किलो चीनी देना भैया, तो दे देगा वो मुझे। ऐसे मैं ऐसे बोल सकता हूँ सर भैया पाँच चीनी देना पाँच, तो कहेगा पाँच ग्राम दूँ, किलो दूँ, क्या दूँ? तो इसका मतलब मुझे पाँच किलो तो बोलना ही पड़ेगा, इसका मतलब मुझे परिमाण तो पूरा बोलना ही पड़ेगा, मैं अंक नहीं बोल सकता। अंक केवल कहाँ बोलने होते हैं आपको? अनुपात में। अदिश में आपको क्या बोलना पड़ता है? पूरी वैल्यू विद यूनिट बोलनी पड़ती है आपको। क्लियर हुई थी बात? अच्छा, अब वो कहेगा भैया मैं किस दिशा में दूँ चीनी, उत्तर दिशा में दूँ या पश्चिम दिशा में दूँ? तो पूछेगा क्या वो, चीनी की कोई दिशा होती है क्या? मैं कहूँगा भैया कुछ दिशा नहीं है, आप सीधे सीधे ना थैली में डाल के मुझे दे दो। तो बताओ चीनी के लिए दिशा का कोई ज्ञान की आवश्यकता है? नहीं है। वैसे ही समय, समय भी एक अदिश राशि है।
जैसे मुझे, मुझसे किसी ने टाइम पूछा कि भैया टाइम क्या हुआ है, मैं कहूँगा भैया साढ़े दस बज गए हैं, ठीक है। वो कहेगा किस दिशा में बजे हैं साढ़े दस, दस, दस बज के तीस मिनट किस दिशा में हुए हैं, उत्तर दिशा में हुए हैं, पूर्व दिशा में हुए हैं? तो मैं कहूँगा कि <laughs> समझ में आई बात आपको? तो कहने का मतलब समय के साथ दिशा बताने की जरूरत नहीं है, समय के साथ केवल आप वैल्यू बता दो। तो तीन प्रकार की राशियों के बारे में क्लियर हुआ। अब यहां पर क्या है देखिए, सदिश राशि के उदाहरण क्या है। सदिश राशि के उदाहरण है विस्थापन। विस्थापन में परिमाण के साथ साथ, जैसे मैंने बताया पांच मीटर, क्या बताया विस्थापन मैंने पांच मीटर, और साथ साथ ये भी बताया उत्तर दिशा, तो परिमाण के साथ साथ दिशा भी बताई। अगला उदाहरण देखो, जैसे बल है, बल के साथ साथ परिमाण के साथ साथ दिशा भी बतानी पड़ती है। ये बल आघूर्ण है, तो बल आघूर्ण में भी परिमाण के साथ साथ दिशा बतानी पड़ती है। अब बल आघूर्ण क्या है, हम आगे आगे लेक्चर पढ़ते रहेंगे तब हमें समझ में आएगा। अभी बल आघूर्ण क्या है इस बारे में हम बात नहीं करेंगे, अभी हम ये बात करेंगे कि विस्थापन, बल आघूर्ण, ये सभी क्या है, ये सदिश राशियां हैं। द्रव्यमान आवेश ये सभी क्या है, अदिश राशियां हैं। तो इतना क्लियर हुआ आपको? ओके ओके। अब हम बात करते हैं, अब हम भौतिक राशियों को डिवाइड करते हैं या विभक्त करते हैं। पहले जो हमने तीन भागों में विभक्त किया था, कौन सा, अनुपात, अदिश और सदिश, वो किसके अकॉर्डिंग हमने डिवाइड किया था? वो हमने डिवाइड किया था दिशात्मक गुणों के आधार पर। और अब हम डिवाइड कर रहे हैं भौतिक राशियों को निर्भरता के आधार पर। तो आप यहाँ पे लिखो ऊपर, जो मैं आपको लिखवा रहा हूं यहाँ पे लिखना भौतिक राशियों का, यहां लिखना भौतिक राशियों का निर्भरता के आधार पर वर्गीकरण। तो यहां लिखो भौतिक राशियों का निर्भरता के, निर्भरता के आधार पर वर्गीकरण। तो निर्भरता के आधार पर दो प्रकार की भौतिक राशियां होती हैं, एक तो स्वतंत्र राशियां और एक होती हैं आश्रित राशियां। क्या होती हैं? आश्रित राशियां। इनको स्वतंत्र राशियों को मूल राशियां भी कहते हैं। स्वतंत्र राशियां, भौतिक राशियां निर्भरता के आधार पर कितने प्रकार की होती हैं? स्वतंत्र राशियां, इनको मूल राशियां भी कहते हैं, और आश्रित राशियां, इनको व्युत्पित राशियां या व्युत्पन्न राशियां भी कहते हैं। तो भौतिक राशियों को निर्भरता के आधार पर दो प्रकार में बांटा जाता है, स्वतंत्र या मूल राशियां, और दूसरा आश्रित या व्युत्पन्न राशियां या व्युत्पित राशियां। इतना क्लियर हुआ? ओके। अब मूल राशियां क्या होती हैं? जिनको बताने के लिए किसी अन्य राशियों की आवश्यकता नहीं होती। तो सबसे पहले आप मैं परिभाषा आपको लिखवा रहा हूं स्वतंत्र राशियों की और मूल राशियों की। तो लिख लो सबसे पहले स्वतंत्र राशियां और मूल राशियां। अब मैं परिभाषा बोल रहा हूं। स्वतंत्र राशियां या मूल राशियां वह राशियां होती हैं जिनको प्रदर्शित करने के लिए, स्वतंत्र राशियां या मूल राशियां वह राशियां होती हैं जिनको प्रदर्शित करने के लिए अन्य राशियों की आवश्यकता नहीं होती है।
जिनको प्रदर्शित करने के लिए अन्य राशियों की आवश्यकता नहीं होती है। जैसे मैं आपको समझाता हूँ, अब देखिए यहाँ पे द्रव्यमान है, दिख रहा है आपको द्रव्यमान। अब द्रव्यमान को अगर मुझसे किसी ने पूछा, सर आप मुझे द्रव्यमान बताना है इसका, तो मैं डायरेक्ट इसको माप सकता हूँ, मुझे किसी और चीज़ की ज़रूरत आवश्यकता है द्रव्यमान नापने के लिए? समय की आवश्यकता है क्या? नहीं है। तो द्रव्यमान एक स्वतंत्र राशि है जिसे मैं डायरेक्ट इसको नाप सकता हूँ, मुझे इसके लिए किसी दूसरी आवश्यकता, दूसरी राशियों की आवश्यकता नहीं है। तो वह राशियाँ जिनको प्रदर्शित करने के लिए अन्य राशियों की आवश्यकता ना हो, मूल राशियाँ स्वतंत्र राशियाँ कहलाती हैं। इनके उदाहरण है द्रव्यमान हम डायरेक्ट माप सकते हैं, लंबाई हम डायरेक्ट माप सकते हैं, समय हम डायरेक्ट माप सकते हैं। ये मूल राशियाँ सात प्रकार की होती हैं बेटा, याद रखनी है आपको ये सात प्रकार। द्रव्यमान, लंबाई, समय, ताप, ताप मतलब तापमान, इसको हम डायरेक्ट माप सकते हैं। विद्युत धारा, विद्युत धारा को भी हम डायरेक्ट माप सकते हैं। ज्योति तीव्रता, ज्योति तीव्रता होती है जैसे प्रकाश की तीव्रता, लाइट होती है ना, जैसे लाइट में जला दूँगा ऐसे, जैसे मैंने एक बल्ब जलाया तो इतनी लाइट आ रही है, दो बल्ब जला दे तो इतनी लाइट, तो लाइट की आप तीन बल्ब जला दो, जला दोगे तो लाइट, प्रकाश की तीव्रता और बढ़ेगी। तो प्रकाश की तीव्रता भी एक मूलभूत राशि होती है। दू तीसरी पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा जैसे आपने केमिस्ट्री में नाम सुना होगा मोल, मोल सुना है, एक मोल पदार्थ की मात्रा, दो मोल, तो ये पदार्थ की मात्रा ये भी मूलभूत राशियाँ हैं। तो मूलभूत राशि क्या होती है? जो अन्य राशियों पर निर्भर नहीं करती और कितने प्रकार की होती हैं? सात प्रकार की। कौन कौन सी? द्रव्यमान, लंबाई, समय, ताप, विद्युत धारा, ठीक है, ज्योति तीव्रता और प्रकाश की मात्रा, पदार्थ की मात्रा, ठीक है, ओके। अब बात करते हैं व्युत्पत्ति राशियों की, क्या क्या होती है व्युत्पत्ति राशियाँ? जो अन्य राशियों पर निर्भर करती हैं वो व्युत्पत्ति राशियाँ होती हैं। तो व्युत्पत्ति राशियों की परिभाषा लिखिए। अगर बीच में पीछे रह रहे हो तो पोज कर देना वीडियो को, पोज कर दिया करो। अब मैं बोलूं व्युत्पत्ति राशियों की परिभाषा, ओके। तो व्युत्पत्ति राशियों की होती है वह राशियाँ जिनको प्रदर्शित करने के लिए अन्य मूलभूत राशियों की आवश्यकता होती है। व्युत्पत्ति राशियाँ वह राशियाँ होती हैं, फिर से ऐसे लिख दो या ऐसे लिख दो, वह राशियाँ जिनको प्रदर्शित करने के लिए मूलभूत राशियों की आवश्यकता होती है व्युत्पत्ति राशियाँ कहलाती हैं। फिर से रिपीट कर रहा हूं, वह राशियाँ जिनको प्रदर्शित करने के लिए मूलभूत राशियों की आवश्यकता होती है व्युत्पत्ति राशियाँ कहलाती हैं। ओके, अब व्युत्पत्ति राशियाँ होती हैं जैसे आपके चाल, चाल एक व्युत्पत्ति राशि है। क्यों? चाल, चाल हम डायरेक्ट नहीं नाप सकते, चाल का सूत्र होता है दूरी बटा समय। तो पहले दूरी पता होगी और समय पता होगा तभी हम चाल निकाल सकते हैं। तो दूरी क्या होगी बेटा? दूरी एक लंबाई है, दूरी एक लंबाई मतलब एक मूलभूत राशि आ गई, समय भी एक मूलभूत राशि है। तो आप देखिए ये व्युत्पत्ति राशि है चाल, ये किन से मिलकर बनी? ये दूरी और समय से मिलकर बनी, जो कि व्युत्पत्ति राशियाँ थी। चाल किससे मिलकर बनी? दूरी और समय से मिलकर बनी, जो कि व्युत्पत्ति राशियाँ थी। अब बताइए, घनत्व, घनत्व भी क्या है? एक व्युत्पत्ति राशि। किन से मिलकर बना? घनत्व किन से मिलकर बना? द्रव्यमान से मिलकर बना और आयतन से मिलकर बना। तो ऐसी राशियां जो मूलभूत राशियों से मिलकर बनी होती है। अच्छा, आयतन, आयतन भी, अब आयतन क्या होता है बेटा? भुजा का क्यूब, लंबाई का क्यूब। तो आयतन किससे बना? लंबाई से। तो देखो, तो द्रव्यमान और लंबाई, भाई आयतन का मतलब होता है लंबाई का क्यूब, पता है ना, भुजा क्यूब, भुजा मतलब लंबाई। तो आप देखिए फिर घनत्व कौन सी दो राशियों से बना? द्रव्यमान और लंबाई से मिलकर बना। तो जितनी भी व्युत्पत्ति राशियां होती हैं वो किन राशियों से मिलकर बनती हैं? वो मूलभूत राशियों से मिलकर बनती हैं। तो इतना क्लियर हुआ आपको? आज के लेक्चर में कोई भी डाउट हो मुझे कमेंट करना, और समझ में आ गया तो तब भी कमेंट करना कि सर समझ में आ गया, ठीक है। तो आज के लिए के लिए इतना ही, बाकी करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।